Hi friends, welcome back to my channel. और आज हम बनाएँगे गाजर, मूली, मिर्च का instant अचार। मतलब आप इसे एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और instant खा सकते हैं। आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि अचार कब बनेगा, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। तो हमें यहाँ पर करना क्या है, मूली लेनी है। मैंने यहाँ पर एक बड़ी मूली ली है, उसके छिलके निकालनी है और अगर छोटी मूली है तो दो तीन मूली ले लीजिए। तीन गाजर ली है क्योंकि गाजर मेरे पास छोटी सी थी तो वो ली है, और पाँच छः हरी मिर्च ली है। तो मूली को इस तरह से एक इक्वल शेप में काटना है क्योंकि हमें इसे लंबा कट करना है। तो इक्वल शेप होना बहुत ज़रूरी है, अचार में बहुत अच्छा लगता है। तो सारी मूली जो हम इस तरह से कट कर लेंगे और एकदम पतला पतला काटना है, ज़्यादा मोटा नहीं काटना है, नहीं तो ये गलने में थोड़ी टाइम ले लेती है। तो एकदम पतले पतले इस तरह से पीसेस कर लेंगे मूली के और सारे पीसेस कर कट करके साइड में रख लेंगे। यकीन मानिए ये जो अचार है ना, इतना टेस्टी बनेगा, इतना रिच बनेगा, इतना फ्लेवर अच्छा आएगा ना, आप सारी बा, बाकी सारे अचार जो है ना खाने भूल जाओगे। तो गाजर भी हम इसी तरह से कट कर लेते हैं लंबाई में और अचार हमारा बनकर बहुत जल्दी रेडी भी हो जाता है। मतलब इतना आसान है कि कोई भी बना सकता है। और गाजर मूली तो सीजनल है, इस समय मिल रही है तो क्यों ना आप बना के रखें और एक महीने तक आराम से फ्रिज में रखकर खा सकते हैं, ख़राब भी नहीं होता है। तो यहाँ पर हम मिर्ची को भी इस तरह से लंबा लंबा कट कर लेंगे। मिर्ची के मैंने बीज हटा लिए क्योंकि थोड़े मुझे तीखी लग रही थी, तो बीज मैंने यहाँ पर रिमूव कर लिए हैं और सारी चीज़ें एक साथ रख लेंगे। और अब हम यहाँ पर लेंगे थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी राई है, काली वाली सॉरी सरसों है, और मेथी के दाने हैं, सौंफ है और खड़े वाले धनिया है, थोड़ा सा अजवाइन लिया मैंने यहाँ पर टेस्ट के लिए। ये सारी चीज़ें एक साथ थोड़ा सा भून लेंगे इसे एक दो मिनट के लिए ताकि इसका कच्चापन चला जाए और अच्छा फ्लेवर आ जाए मसाले में। तो इसे हमें ठंडा करना है और एक मिक्सर में डालकर इसका एक पाउडर बना लेना है कि एक ख़ास मसाला है जो अचार में बहुत अच्छा टेस्ट देगा। तो अब हम पैन में लेंगे सरसों का तेल। मैंने यहाँ पर एट्टी एम एल के करीब सरसों का तेल लिया है। आप नॉर्मल तेल में भी बना सकते हैं, बट सरसों के तेल में अचार बहुत अच्छा बनता है। तो सरसों का तेल अच्छे से गर्म कर लेंगे जब तक कि इसमें से धुआँ ना निकले, कच्चा नहीं रहना चाहिए, ये आपको ध्यान में देखना। तो यहाँ पर देखिए इसमें से धुआँ तक निकलने लगा है ना, तो इसमें हम सारा जो अचार है ना हमने बना कर रखा था ना चीज़ें, वो ऐड कर देंगे। मतलब मिर्च, गाजर है, मूली है, वो सारी चीज़ें इसमें ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से पकाएँगे। मतलब ज़्यादा नहीं पकाना है, बट थोड़ा सा इसे अच्छे से कुक करना है ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए और अचार हमारा लंबा चले। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे अच्छे से मिला लिया है, इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है सरसों के तेल की वजह से। जैसे ही अचार थोड़ा पक जाए ना, इसमें ऐड करेंगे मसाला जो हमने बना कर रखा था। दो चम्मच मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, कम लगेगा तो और ऐड कर दूँगी। थोड़ी सी यहाँ पर कलौंजी ऐड कर रही हूँ, इसके बिना तो अचार का टेस्ट भी नहीं होता है। डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पर ऐड किया है नमक और थोड़ी सी मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ रेड चिल्ली पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और इन चीज़ों को सबको अच्छे से मिला लेंगे।
गैस को कम ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, क्योंकि हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है। और सारा जो मसाला हमारा बचा हुआ था ना, वो भी ऐड कर देंगे पूरा, नहीं तो अचार का अच्छा फ्लेवर नहीं आएगा। तो पूरा मसाला मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया है और अचार हमारा ऑलमोस्ट बनकर रेडी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे विनेगर। इससे क्या होगा कि अचार हमारा लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होगा और इसमें एक स्वाद आएगा, जैसे मार्केट से हम अचार लाते हैं ना तो खट्टापन आता है ना, वैसा स्वाद इसमें आएगा। तो सफ़ेद सिरका मैंने यहाँ पर ऐड किया है। एक मिनट इसे ऐसे कुक कर लेंगे और फिर गैस को बंद कर लेंगे। अचार हमारा बनकर रेडी है, ठंडा होने दें इसे और फिर इसे बॉटल में भर कर रख लीजिए। कांच की एकदम क्लीन डब्बा होता है ना, उसमें भर कर रख लीजिए। अचार आपका एक महीने तक चलेगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।